कोतवाली देहात पुलिस द्वारा हत्या का खुलासा करते हुए घटना कारित करने वाला अभियुक्त को घटना में प्रयुक्त तमंचे वर तीम जिंदा कार्तू सहित गिरफतार किया गया और जेल भेजने की कवायद में जुटे हैं दरसल आपको बता दे 19 दिसंबर 2022 को सोनवीर निवासी ग्राम विश्नोई वाला थाना कोतवाली देहात द्वारा थाना पर तहरीर देकर बताया गया था कि उसके पिता नरेंदर सिंग जो वन विभाग उत्तराखंड में स्कैलर के पद पर कारेरत थे वो खेत में पानी देने पुलिस वस्वाट टीम को घटना के अनावरन वसं लिपद अभियोकत की गिरफतारी हितु निर्देशित किया गया पुलिस वस्वाट टीम द्वारा की गई छानवीन व वविवेच नातमक कारे वाही के दोरान अभियोक्त मुकीम निवासी ग्राम माहैश्वरी जद थान कोतवाली दिहात पुलिस उपरोक्त अभियोग में प्रकाश में आये अभियुक्त मुकीम उपरोक्त को गिरफतार किया गया। अभियुक्त की निशादेही पर घटना में प्रयुक्त शून्य एक तंचा 315 बोर व शून्य तीन जिंदा कार्थूस बरामद किया गया। बाइट श्री रामर्स, एस पी ग्रामीन बिजनौर आप देख रहे हैं हमारे सहयोगी समवाददाता नीरच पाल की यह लेटस्ट खबर जनादेश भारत न्यूस चैनल पर हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए विडियो को शेयर और लाइक कीजिए धन्यवाद नमस्कार देखते रहे खबर जनादेश भारत न्यूस पर दिनाद 19.12.2022 को सुन भीर सनाब नरेंदर सिंग निवासी इसलामपुरू जुष विश्मोई वाला थानाकोत वाली देहात ने अपने पिता नरेंद सिंग की अग्याफ अभिप्तो दोरा गोली मार कर हत्या करने के सम्बन में हत्या का अवियोग थानाकोत वाली देहात प प्रिकास में लई गई इसमें मुकीम पयुत्रमोविन रॉbei सुरुब काले निमाशी मैंश्रीजट् वा आमीर सनाथ मसीता निमाशी विष्णोय वाला खाना कुद्वाली धियाद का नाम प्रिकास में आया अभिङुत्व मुकीम पॉत्रमोविन को गिरफतार किया गया गि मिर्टक मरेंद्वारा उसकी बहन वा उसके साथ ही रई सुर्प काले की बहन से फोन पर बागता करता था जिसको ले करके अरिवार की रोग जो है मिर्टक मरेंद्व से रंजिस रखते थे इसी करण जिनांक 18-12-2023 को यह उनावत तरीके से हम लोगों ने मिर्टक को उसके खे कीम फोतर मोबीन को मानने नियालेक समझ प्रेस किया जा रहा है से सब्सक्तों गिरफतारी के लिए टेम गठित की गई है सीगरी गिरफतारी करके इसमें अग्रिम कारवाई पूंड़ जी जाएगी